पंजाब स्कूल एडुकेशन बोर्डे यी कंटेंट विच मैं वोकेशनल ट्रेनर विजेक मार गौर्मेंट सीनियर्स कैंडी स्कूल पीर महमतों तो अदस्वागत करदा डियर स्टुडेंट अज जापां ट्रेड प्लम्बिंग क्लास 11 ता यूनेट 2 डिसकस करांगे ता यूज कर देया हैं उन्हें पर डिसकस करांगे अज़ जो कंटेंट अपना सेशन अब्जेक्टिव इंट्रोडेक्शन होल्डिंग टूल्स फिटिंग टूल्स कटिंग टूल्स पाइप बेंडिंग टूल्स अदर टूल्स सेफटी डिरिंग वर्क अते सम्मरी ये सारा जो अपना अब्जच्टिव इंट सेशन दे अदेश ता इस वीडियो सेशन नूँ देखांतों बाद स्टूडेंट सारे टूल्स नूँ चंगी तरा जान लवेगा जेस विच जेमे की होल्डिंग टूल्स, फिटिंग टूल्स, कटिंग टूल्स, पाइप बेंडिंग उन्ना बरे चंगी तरा जानू हो जाएगा। होन अपप स्टार्ट करदें हाँ इंट्रोडक्शन ओफ प्लम्बिंग। पिशले लेस्संदे वेच असी प्लम्बिंग दी प्रनाली दी मत्ता एस दे प्लम्बर दी पूम्पका ते जिम्मेवर्दा दयान कीत्ता। होन असी वक्ष वक्रे संदाते नजर मारांगे जो प्लम्बर नू प्लम्बिंग दी गती वीडियों वेच प्रावशली तरीके ना काम करन वेच सायता कर दे हन। किसे भी हो और खेतर दी तरह प्लम्बर लई कम अनू पूरा करन लई वर्ते जानवाले संद अते पकरना दा पूरा ग्यान होना बहुत जुरूरी है। प्लम्बर नू जो जो भी अपना प्लम्बर है जो टोटी फिक्स करना जामरा मत करन लई कई उपकरन चाहिदे हन। यह करनस आपकह सकते हैं सुजिन प्लम्बर नू उससे काम नो तरह करी किना करन वेच सायता कर दे हन। इसलिए मत्वपुर्ण है कि अपकरना नू योजना मंत्री किना इस्तमाल किता जावे आते किसे नुकसान तो बचन ली सावदी ना लोना टूल्ज नू रख्या भी जावे उनन वर्टों तो बाद उननों निधाठ manner रखना टूल्ज नू कम करनी प्रती रिय देन सारी ले स्रीन बन भी कर सकते हैं जिसे आपने हैं होगे होगे कॉल्डिंग टूल्ज होगे कटिंग टूल्ज होगे बैं इस तोल्ज आप है किया टागृए इस अग्याहा ठाए इस प मुक्सादन शुरनी मन आपका कर देयां next slide क्यों ता सब तो पहला जो अपना tools होंदा है student ओ है अपना tool है holding tools इन holding tools वेच्छ आपका दो tools पढ़ांगे bench wise आते pipe wise holding tools जो वेच्छ आपका जो कह सकते है hold दा मतल होंदा किसे चीज नूँ पकड़ना holds जो pipe या pipe fittings नूँ पकड़न लई वर्ते जांदे हैं उननो holding tools आपका कहनदे है आम तोरते जो वर्ते जाने वाले tools हैं अपने ये वाले holding tools वो दो हैं bench wise आते pipe wise जो bench wise है bench wise एक को पकड़ने जो plumbing विच कई वस्तों नूँ पकड़ने वर्ते जानदा है filing करना, chipping करना, sawing करना, threading करना, tapping करना आदी दे कमा ले ही अपन वाइस दी आप वर्तों करते हैं इसदी आपन बहुत जरूरत हुं दि है इस सारे ऑप्रेशन्स करल से अपह ड़ीं Sullivan हुन लावनते दो चबाड़ are निदारित होँने यह ड़ीं चबाड़ अपना लिख से ळाप चारान वंदुद है जो की मेज फिल स्थ वस्तव्स बतर पकाड़ करल लें benchwise दे 2 चवाड़े दे दो प्लेटा लगई हों दी जैंठ ने झाड़े दो प्लेट लगई हों ये जैंठ यां आ दो प्लेट स सउनी जैंठ ben違 मर्स गवर नो अक कर्एब धा जो 15 चवाड़े दी उ चुड़ाई ते निर्भर करदा है एक बंच वाइस नो जो बोल्ट द्वारा एक टेबल या बैंच ते आपा निदारित कर दे हाँ ता हैंडल दी मदद निदाल जो आपा चबाड़े नो अंदर तो बार लाके जाने आते जो हैंडल है वो स्पिंडल देना फिक्स किता हुंदा है इस तरीके ना बैंच वाइस ते किसे भी वत तो नो कास के बहुत सारे काम नो अपा कर सकते हां ता इससे तरह अपना जो नेक्स्ट जो अगला टूल है होल्डिंग टूल दे विच पाइप वाइस ता पाइप वाइस एक जहाँ टूल है जो पाइप फडनली वर्ते जाना है ता पाइप वाइस जोड़ना थेडिंग करना कटना अधिली पाइप वाइस दिया पाइप वर्तो करते हूं यह दो तरह नहीं होंदे हैं, open side आते fix side, open side तो पावे student, 8 side तो यह open हो जानदा है वला, pipe voice, आते यह जो voice होंदे हैं, दोनों side तो fix होंदे हैं, यह open नहीं होंदे हैं वला, इस करके यह fix side है, तो यह दो अगला कारें जो बजारां दे विच आपनू मिल दे हैं, 80 mm, 105 mm, 103 mm, 107 mm तक आपनू जो standard कार ने, च बाड़े खुलन दे नदे, वो अपनू available ने market दे विच्छ, next, जो अपना चल दे हैं, slide दे, अगला tools अपना student है, fitting tools, fitting tools दे विच्छ आपना student, जदों की holding tools दी वर्तों, objecting, जो भी अपने objects ने, ठीक है, वर्तों ने, पकड़न ली किती जान दी है, इस तरह fitting tools दी विवी वर्तों आपा वकवकर plumbing, precious, cutting कर ली, कसना, किसे नूँ कटना, ठीक है, fixing अदे, होर चोटे बोटे कम ली आपा fitting tools दी विवी वर्तों कर दे हैं, जे fitting tools दे विवी अलग लगने, जिमें पहले अपना wrench हो गया, जिमें एक हाथ नाल चलन वाले tools हैं, जिमें किये, ज्यादा तर जिमें किसे चीन नूँ नाट बोल्ट नूँ खोलना, ठीक है, कसना ली, या pipe नूँ कसना ली, अपा रेंच दी वर्तों कर दे हैं, ठीक है, किसे चीन नूँ टिला या, कसना ली, अपा जाता है, रेंच दी वर्तों, अपा plumbing sector दे वेच कर दे हैं, ता रेंच दे वेच आपा देख दे हैं, दो तरह दे जो आते हैं, अपा नूँ अर्जस्टेबल रेंच दिखाई दे रहा है, ठीक है, एक सिंपल रेंच हों होंदा है, ठीक है, ता इस वेच अर्जस्टेबल रेंच भी होंदा है, जो तो नेक्स दीखाऊने में, अबला, अर्जस्टेबल रेंच दे वेच की होंदा है, student, जो कह सकते हैं, किसी वी अजीब आते नीमेत कार्दे बोल्टनों खोलन ना ते कसन ली, इस किसम दे रेंच इस दिया पावर्तों कर दे हां, ठीक है, ता कह सकते हैं, वॉल्ब टूटी, गीजर लाचिक दार पाइपा, दिनों कसन ली, खोलन ने, इस दिया पावर्तों, आम कर दे हां, ठीक है, ता इस दे मतलब भी, इस दे वी दो च बाड़े होंदे हैं, इनना में चो एक निदार जे आंए मर्थन दे डाल स्थिर च बाड़े दी बॉड़्य विच खिशकता है, आधर सम्तल च बाड़य आ सबसे विचकार नूपन न भेलोट नो खोलन ली वरती जैंदी हैं, जो ऐ वली सेंटर वली to All the Ann attitudes यूँपना न हूटन भाट ठीन निदी है, और आ भाले मेंज स प्लंबर द्वारा इस टूल दी अपा वर्तों किती जांदी है, वाटर पंप लायर दी निर्मान लई स्टील दी वर्तों आपा कर दे हैं, स्टील दी द्वारा इनू मैनुफेक्चर किता हैं, इस दी जो स्टेंडर्ड अकार है, वो टाइसो एमम तक अपनू अवेलेवल है म मार्केट दे विच, तो जो नेक्स टूल है अपना स्टूडेंट, स्टैंडर, जो भी लग-लग स्टैंडर ने इस वीडियो दूज में तनूल चारतना स्टैंडर्ड दिखा होने दे विच, तो किसे भी नीमित या जो मैं कह सकते हैं, स्टैंडर्ड अकार दे नाट खोलन अते कस्थ ली जोना स्टैंडर दी वर्थों कितिल जांदी है, वर्थे जोनाँ स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड ीखाई देर्या है तो नों डाइगरम ान द विच, ओपिनेंड स्टैंडर दोस्टैंडर अग्या दिखाता है तो नों में पहला भाय Benson औरा, यॉवर्ट intra-nutbolt नुखोलनी półमेश बड्ले न खिषिले लमाला 5मेशब्ल の मीश भिशारीवा ही供 नट बोल्ट धिए अरो रख यह जांदाए अधे लोडी थी टाकत देन सारो इस्तasस पैंडर नू कमाया जाँदाह है छीक है तौं रिंग प्रोसेस नेम यह बटन वीच किये तिल्क ना या नुकसान हो रहे है या स्लिप होना उन्द वीच यह बाहत कट चांस हुन्द या रिंग स्लिपिंग नहीं हुन्दी ठीक है फ्रोजिंग पर के रहा दौरा यह अपा अम्मेनुफक्चर कर दे हां तो एक रोमियम यह बाइक्जाकणल बिंगस्पैन्र अथे कंबिनेशन स्पैनर तो कंबिनेशन जोस्पैनर है वह एक श्पैनर एक साइड शॉंह सैब्ल्स फेक्ष्राय खले अंद्वाज थीधिन ये वहला स्पैनर हुनद है बाइक्च्छ यह बाल्मन पैरसं आपना उन्स पांसह l या वर्क कारदे जो नटपोल्ट खोलना लाग हों डी इनने धो में सरयाँ जेह को तो आथ जानल फहरे बीन फ्रकार में सर्याँ कर लजातार तौन नहीं त नयाको आए सक्दिया देखनोंम और अलग होगा करान दिविच्छे आपनू अवेलीबलत मार्कीत्स दिविच ता्या चार तमने स्पेंडर्स संस्ट्ट्विट टो अधिन्ड टोस निकस्त टूल सक्षी करहां गे हो क्यों नेखी, उसनों खोलना ऊपाई, आपक ट्नि टूल कह सकने, आम तो अट लिए जो वर्ते जाना वाले टूल्स है आपना पाइप कटर, एटूल दी वर्तों हो दो किती हैं नहीं जिदो खास तोर ते कह सकते हैं हैक से दी वर्तों जिते नहीं आप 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 आ ये तेवार साइड ठीक है एते ब्लेड़ सुनने इने जो कि कह सकते हैं ब्लेड़ नंजे ने पर कंप लगातार है इस अहेंडलों को महों दे जाने हा ता ब्लेड़ लगातार कटिंग करता करता जानद एन शीचे तॉर ये डिक करता है है एक्सा ए टूल आम तोरते दोमा थना वरते हैं यह प्लास्टिक पाइप स्टील दी रोड लोह दी एंगल्स अधीन मतब कटल नहीं इस दी अपप वरतों कर देनाट पोल्स तूमी इंदे द्वरा कट्या जा सकते हैं हैक्से दी मतबुर्ण जो हिस्से हन तो नो दिखाई दे रहे हैं डाइग्रम दे विछ हैंडल हो गया इस बाद फ्रेम हो गया ब्लेड अर्जस्टिंग नट हो गया ठीक है साइड ते काम कर ली आहतना चलन वाले हैक्सा भी वरते जाना है पर जो पारी कटिंग करनी है जा को कोई चीज है हुझी जिन्दा बहुत ज़यदा साइज है ठीक है ठीकनेस बहुत ज़यदा है ताँ अपा हैक्सा जो वरक्शॉप देविच यूज कर दे हो पावर हैक्स से दिवर्त भी आपा कर सकते हैं ता जे कर आसी फिल्ड विच कम कर रहे हैं ता अपनों यह वना जो अप्रेट वन्दम आप लिए डिक्स टूल आप होना पर डिसक्स करांगे कि तुडेन्ट ओ है अपना पाइप बेंडिंग टूल्स जो आप कह सकते हैं पाइप नू बेंड करनी वरते हैं थीक है तुड बहुत सारे प्लम्बंग पेशन विछ पाइप लोड होन्दी आप कि दिखाई दे रहे हैं तो नूँं मशीन पाइप बेंडिंग मिशीन कह सकते हैं यह टूल पाइप मोडल नहीं पुर्ट यान अकार अटे मिशीन दी ताकत पाइप दे व्यास अथे पाइप दी स्मगरी दी किसम ते निरबर करदा है जो bending करने है अपा पाइप नो जो इस पाइप नो bend करना है और depend करना है कि उपाइप के इस material दी बनी होई है ठीक है ता उस नो ऊस machine दे विच फिट करके उस pipe नो आपा बैंड कर सकते हैं ठीक है तो लग लग machines ने power machines दी load पह सकती है जे कर आपा कह सकते हैं जे कर ओ किसे iron दी ज आप उस नो bend कर ली power manning machine दी वर्तों भी किती जा सकती है ठीक है student तो पाइप नो bend कर ली आपा pipe bending tools दी वर्तों करते हैं तो होना पर discuss कर देया threading dice पाइप आते fixer जोनल नहीं threading करना बहुत मत पूरने threading dice नो thread बना होना ही अपा वर्त देहां एक pipe जिते इस नो एक होर pipe ना जोड़या जाना है इस दी आपा वर्तों कर देहां तो जिस हमने 2 dice पही है ठीक है इस handle दे विच इस नो fix करके दोनों dice तो आपा इस नो pipe जित हो थ्रेट्स करने थ्रेड़ से मत्फ़ल चूड़िआ बना होन्या हन्द होते आप इसनों पर चड़ा के इसनों rotate कर दें तब आपनीज़ियों यह अपने 20 प्लस कटोगट वी तो ज्यादा टूल्ज ने अपा इंदे चेक करके डिसकस करांगे सारे टूल्स ता जो भी अपना पहला टूल है वो है अपना चीजल ता मैं सारे टूल्स एक वरी नाम बोल देना पहस्त अपना चीजल, फिसकें अथाड हमर, चेंड रंच, रोवर जूम्पर, टॉल, श्रूर दूल, श्रूद्रिवर, प्लय, प्लय, कॉकिंच टूल्स, दूल मशीन, दूल बित, हम अंगर, मेंग थेप्ट, प्लम रोल, यह प्लम बॉब, प्ल मॉब, प्लम बॉब, प्ली शौवल, पिकक्स, मॉर्टर पैन, मेसन स्कोयर, वाटर लेवल ट्यूब, यह सारे टूल्स आपके करके डिस्कुस करेंगे स्टुडेंट, अपना जो पहला टूल है, ओ है चीजल, तो यह सकता आतना बने हुंदे है, ठीक है, आते जाधार कटिंग करनी आप ऐसी वर्तों कर देहां, एक थोड़े दी मनना कंक्रीट सता है, आते कंद विच ग्रूव्स बनाओन लेई, ठीक है, ता इन दी आप वर्तों कर देहां, ठीक है, एक काफी हार्ड मेटीरियल दी मनी हुंदी है, चीजल, जिस करके इसे पिछे आपा लगातर स्ट्राइक कर देहां, थोड़े आपनों कटिंग कर लेई, या ग्रूव्स बनाओन लेई, ठीक है, पाइफ फिटिंग देवे दे, इस दी काफी जरूरत हुंदी, आपनों इस चीजल दी, फस्ट टूल होगा, अपना नेक्स टूल है, हैमर, हथोड़ा, जो हथोड़ा एक सिरा जिस दा कठोर हुंदा है, आते स्टील लोहे दा जिड़ा हुंदा है, आते दुझे पास से जो इंदे लग कर दा हैंडल जाधर बने हुंदा है, ते हथोड़े दे लोहे वला सिरे दा एक पास से तो फ्लैट हुंदा है, आते दूसरे पास से तो तिखा, इस नों पके सकता है, पीन क्या जाना है, ठी सिद्धे पीन से अन्सार्शन निमन अपा किता है किता जा सकता है ठीक है सक्ट स्टील दे बने थोड़े नू अंजिनरिंग थोड़े वजों भी जाने जानदा है एक किलोग्राम दा थोड़ा जो सब तो जादा यूज किता है दा प्लम्मिंग सेक्टर दे वेच होना अपा नेक्स टूल डिस्कुस करांगे चेंड रेंच आम गोल्डिंग टूल दे मामले वेच ज़्यादा तर साइटा करदे हैं जिवें कि मनलो कैसा कि देया वड़े पाइप से जो व्यास देया जो पाइप से जेकर व्यास ज़्यादा है तापाइश तो उत्ते ही पाइप नूँ कह सकते हैं फिक्स करना है अप जोड़ना भी विच ओदो इना इवर्टों किती जन्दी है चेंड रेंच कह सकते हैं दन्दा मॉला ब्लॉक एक हैंडला ते चेंड अंडी है चेंड नूँ कमाके पाइप ते च्रहे जन्दा है ते इस ती मदद मददी पकर मज़त मालमत लेख लेख खोला या कश्या जा सकते हैं जो साइज है तो नो इन विए ठिकाई दे रहा है तेन इन चार इंच छेंच लिए ठाज कि तेन इंच ले फ़िए छारसु प्यत्र चार लेख पानस उपचासी् छे लेख तेन सू आठ सू चौनती आठ लेख जारा है आते बाराली 360 mm बजा रहा है इस इस साइज अपलब्द है होना पर डिस्कुस करेंगे रोवर जंप पर एक अंद विच गयाब नोली वर्ति जांदी है ता जो प्लम्बिंग फिक्चर स्थेर किते जा सकन नेक्स्ट टूल है अपना ट्रोवल जिनाईदे कामली सीमेट अते रेट मिलोंली वर्ति जांदी है ये प्लास्टर करनी भी इस इस इपनो जरूरत हुनदी है मिस्त्रिय द्वारा ये टूल भी आम त्रिक्चे नाली यूज किता जांदा है ते प्लम्बिंग सेक्टर दे विच्वी इस इपना है पेच कस ए टूल अक्सर पेच नो फिट कर नहीं वर्तिया जांदा है इस इक तिक्की नोख हुन दी है जो सानी नल पेच फिट हो अ थे वकवाख अकार दे पेच चल लई वकवाख पेच चल नी मदब पेच कस न पवर्तों करदिया एक प्लम्बर द्वारा वकवाख नोका दे नोका वले पेच कस दी वर्तों अब दी शक्पर दे विच कितो जांदी है next tool file यहाथ ना चलने वाला tool कई तरह दे कम करने वरते जन्द है यह में तिक्क नारे नूं हटाओना ताइट नूं हटाओना जॉब नूं रूप देना सतेदी तूर हटाओना रेती ते मतलब आपा कह सकते हैं यह सारा कम करने कह सकते हैं आपा यह सारा वला जो इन्हों आपा यूज कर दे हां इन्दे पांज पागने पांज जो इन्दे पार्ट सुन देने टैंग, हील, फेस, किनारा अते टिप इसे पांज पार्ट सुन दे हन कम देन सार वक्ष वक्रे किसं दे फाइल दी शकल होंदी है जिमें की हैंड राउंड, पिल्डर, स्क्वाइर, थ्री स्क्वाइर, हाफ राउंड, फ्लाट, नाइफ ठीक है, आते एज आते इन नीडल फाइल भी कह सकते हैं अलग लग तरह यह फाइल ने जो लग-लग सेक्टर दे विच यूज होंदी हैं अकोडिंग डू रिक्वाइर्मेंट प्लायर इचोटे अब्जेक्ट पकड़न नी मतपुन टूल है हाथे कम दे दुरान प्लंबर द्वारा वकवक हिस्यानों कसन या तिल्ला करने ही कई किसमा दे प्लास दी वर्तों किती जान्दी है एसदी वर्तों कटिंग करने वी किती जान्दी है अथे वकवक हिकार दे प्लास मार्केट विच अबलब्द हन नेक्स्ट टूल कौगिंग टूल्स कांध विचले गैपनू परन लई कौगिंग टूल वर्ती जान्दी हन ये टूल बिल्डिंग गैप्स अते स्मगरीनू पर लए अते हटाओन विच अपनी साइता कर दे हन तो ए डाइग्रम देविच तो नूँ टूल देख रहे हन स्टुडेंट ये लग-लग वर्तों लए अपा इनू यूज कर दे हन तो फिलिंग कर लए गैप फिल कर लए ये ये वर्तों अपमा कर दे हैं स्टुडेंग ड्रेल मिशीन बहुत इंपोर्टन टूल है वला तो आम तो आम पर मतब पूरने टूल ठीक है ता हरे एक मैक्सिमम जो भी कोई कह सकते हैं जो भी इंदे विच आपर यूज कर दे वैक्पिन बहुत सारे लोग के नोंग ड्रिल म मेशीन सुन लियां ये आम पर मतब पूर्टल जो की ताथ या लकड़ कंक्रीट आदी साता वे शेक नोली वर्ती जन दिया शेक करने ड्रिल मशीन विच ड्रिल बिटल काया जन द है आते इसनों कुझी दी साहता नापा इसनों कास देने आता जिसी मज़ना ले शेक करता है ता इन विच एक साथदानिया रखने में बहुत जरूरी ने ड्रिल बिट नू जो कि अब मशीन में स्थापत करने तो पहला इस तो तिक्खा किता जाना है चाहिदा है ड्रिल बिट नों कसन नहीं वर्ती जाने कुझी नों कसन तो बाद हटा देना चाहिदा है कई वरी की क करते हैं को जीनु हटाया नहीं जाना तो वी नुक्सवां दाइक हो सकता है तो ड्रिल मशीन तो नेक्स्ट अपना जो टूल है ड्रिल बिट एप करन जो स्मगरी नों काटके स्लेंडरी कल शेक मार्च मज़ कर दे हां ड्रिल बिट लग लग बिट सो नियाने जो की कह सकते ह आपा drill दे आगे fix हो जान दिया ठीक है तो अलग लग bits यह यूज किते हैं यह according to requirement की तुसी shake दिवार वेच करना है की तुसी shake लगड वेच करना है उन्दे according to drill bits लग लग use किते हैं यह ठीक है इंदे विच कुछ diagram तो उन्दिखाई दे रहे हैं अलग लग bits दे लग लग bits जो की fix किते हैं यह एक drill दे आगे ते shake knowledge दी वर्तों किते हैं दिया है hangar pipe hangar दा देश है pipe नूँ फड़ना या एक slab beam छात रही pipe नूँ या pipe ने small नूँ फड़ना ही hangar दा मुक्काम है कि इस दा main work की ही pipe दे small नूँ अथे pipe नूँ फड़ना ना main का मुंदा है hangar दा next tool है measuring tape measuring tape तो पाफ length नूँ अपँ measure करना है एक tape लंबाई मापल नी वर्तियां दी है एब जार विच वकवक material विच मिल दी है जमें की steel कपड़ा कह सकते हैं PVC जड़ी आपन जमें कह सकते हैं कपड़ी ठीके आदी दे वकवक लंबाई विच अपलब दा जमें की करदे द्रवाद जे विंडो वर गे फ्रेम दी सारी दे द्रान लंब करी एक सारता नुजकी नी बनाओ लिए एक प्योगी टूल है यह फर्च दे सता दे लेवल करने मदद करदा है इस विच्छ होल्डिंग पाइप तागा अथे तादी बनाया हुए एक प्लंब बाउब आप इस वर्टिकल बिल्कुल ग्राविटी दी साहिताना बिल्कुल टच कर दें अपा इसनो वर्टिकलिटी आप चेक कर सकते किसे चीज दी इन दी नाल ठीक है स्टूनेट तो टूल सन मेजिंग टे पाते लंब हुना पा नेक्स तूल नान पिरिट लेवल ताए फ्लोर श विच जमें की तो नो दिखाई दे रहे है एक बबल ठीक है ताए बबल जिनो सेंटर दे विच हुनदा है ताए इस तो कनफर्म हुनदा है कि कोई चीज लेवल चाहे है या नहीं कहीं सीमेंट रेट अते कंक्रीट नो लॉन लगी अते खुदाई दी मकसद लगी स्पेड या कही दी वर्तों आपा कर दे हां एक फ्लैट शीट तो बनी हुनदी है जैस वेच एक मौराज में हुनदा है उस ओ इस वेच लक्र दे हैं डलो फिक्स किता है है कही दा साइज उस दी चुडाई इस अते तक्ती दी लंबाई उस द्वारा रिक्वार्मन दे कोडिंग ही निदार्त किती हैं दिया है नेक्स टूल हन स्टूडें अपना शौवल तो कंक्रेट नूं मिलाउन लई अते मोटा नूं पैन विच पाउन लई फरते जानदा है ए स्टील चादर दे बने हुन दिया हन इन दा साइज लंबाई अते चुडाई अकॉर्डिंग टू नेक्स टूल अपना है होना पर डिस्कूस कराऊंगे नेक्स टूल पिक एक्स एस्टील दी मनी हुन दिया है अते एस्टी सक्त मिट्टी दी खुताई लई वर्ती जन दिया है पिक एक्स दा एक सिरा समतल हुन दा है अते जदों की दूसरा हिस्सा जो इस दा साइड हुन द है वो तिखा होंदा है इस दर अबला सिर्ज में एक साइड तो तिखा होंदा है एक साइड तो फ्लैट होंदा है इस में अपना टूल द नाम है पिकेक्स पैन तो एक खुदाई समगरी सीमेंट मोटर कंक्रीट आदी ने चुक्कल नहीं वरते जाना है इसमों कदे मिक्स सीमेंट मोटर ना अपली नहीं वरते जाना चाहिए दा हलके स्टील दी शीट वर जो आप मोटर पैन दी वरतों कर दे हैं स्टील जो वरतों किती हैं दी शीट दी वो लाइट वेट दी भी होने चाहिए तहां जो असानी होवे किसे भी मैसन नों या किसे भी लेबर नों काम करने वेच भी ते दूसरा आपका इसनों कंक्रीट मिक्स कंतवा वॉल्यूम मेजरमेंट आइं देना पर नहीं करना स्टुडेंट मैसन स्कॉर या बारी या दुरूनी को ने आजता कर जाँच करने लए वर्ति जांदी है मैसन स्कॉर ये कार्बन स्टील तो मनी हों दी यह दो में पास से तो माप इंच या सेंटीमिंटर वेच निशान बंद होंदा है ठीक है इंचा में च्वी हुंद है य अपा इसनों रीड आउट करके आप आजता कर दिया जाच कर सकतें अपनी वॉटर लेवल ट्यूब पानि दे पद्द नों जांच चाहन अथे ट्रांसफर करने वर्ति जांदी है ते वर्ति मज़िए इसनों ट्यूब ना मतर्ट्यूब जो खुंदी है इसनों पाइन पान लेजन्द है ते इसते एकोडिंग आपा इसते लेवल चेक कर देया है इस अव्यास दास्तों 15 मिलिमेटर तक होंदा है एमें तक लोडन सार लंबाई दी वर्तों आप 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 दी कर देया कि इन्दी लेंथ अकोडिंग टुरिक्वार्मेंट होंदी है ता स्टुडेंट ए इन्दी टूल्स नू सारे नी वर्तों करन तो बाद की इन्दना सेफटी होनी चाहिए आपने यूज कर लगया तो जो अपा अलगला करके पॉइंट्स आपा डिस्कुस करांगे पहला टूल या टूल दी वर्तों करदे समय नर्देशा वीच दस्थे सही टांग दी वर्तो करो जोवी तोनू मैन्वल मिलधा है जोवी तो रिटन दी वेच जोवी तोनू टूल दे नाल आपनो जोवी आपनो रिकॉर्मेंट्स मिल दिया ने या निया ओन्स करूइंग आपनो करो संदानु काम करन दी स्तीती विच रखो ते लोडी दी देख पाल नसुनेश्चित करो जो टूल्स ने उन्हानु रिखो ठीक है काम करनी स्तीती च रखो ते लोडी दी मतले यह न होए कि जदो तुसी टूल यूज करो वो टूल तो अर्डेली वर्क आउटी ना करे इसले नहीं उसनों काम दी स्तीती विच रखो कि वो सई होए बिल्कुल टूल यह सुनिश्चित करो कि जरूरी सख्याप करन अपलब धन अदे काम करन तो पहलना स्रख्या बहुत जरूरी है जिमेंकी हेलमेंट्स पहनना जैकेट पोना ठीक हर एक चीज दी रिक्वायर्मेंट न नहीं पालना करो तो बिल्कुल लेक्ट्रिसिटी नौल जीततो तुसी काम कर देवो ता तुसी बिल्कुल सक्क्यावर होना चाहिए देवो तो उस्ता मेंधी तुसी पूरी तरह वर्क आउट करनेगेक अप्ने आपनों पूरा प्रटैक्ट करो जंगाल यह मिठी तेल दी वर्तों करो बिना हैंडल दे संदा दी वर्तों ना करो चीजल अते संदे किनारे सिरे तो बुर्द या फसे अपतार नूं हटाओ बिजली दे संदा दी वर्तों करदे होई स्रख्या ग्लास पेनो जिवें की ड्रिल मिशीन तादे हिस्से नों हलके जे लुब्रिकेंट करो बहुत ज़्यादा दबाव या जोर ना लगाओ किसे भी टूल दे उते टूल दी नहीं में तरू विच चांच करो सेफ्टी केस जिमें की हेलमेंट दुस्ताने चश्मा स्रख्या जूते कन प्लग्स कन जूब्ला ये सारी हैं चीज़ा तो डेकुल अवेलेबल होने हैं किसे भी टूल्स दे उते काम कर लगें ता सेफ्टी मस्ट इंपॉर्टेंट ये कुछ अपने प्रिक्योशन सें जो का दे दुरान जुस्त रख्या आप लेनी सी स्टुडेंट तो अज दा पूरा वीडियो सेशन कंप्लीट होन दाया ते जो भी अपनी समरी है इंद विच आपकी सिख्या ये प्लंबर रिक्वाइर सेवरल टूल्स फॉर फिटिंग वर्क फॉर प्लंबिंग फिक्सिंग एट आप और केरिय ओट रिपेर एक प्लंबर ओं बहुत सारे टूलस ती बरको रिक्वाइर हून दियो होने ऊना थूल्स जाहिए ने कोई भी कम करशे नियुकार ही रिपेर रही किसी बीच मोग चीज कर्ले प्लंबर बहुत सारे टूलस ताइट फिक्वान डहार टोस से डिसकस किता तो यह अपना जो आज़ा समदी सेगी सुदेंट तो इस तो माद अपना लक्चर स्माप्त होंदा है थेंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो थेंक यू सो मच्च तुदेंट